बच्चों हम अच्छे शेहरी की तफ्रीम करने से पहले एक सरगर्मी करेंगे इस सरगर्मी में हम जानेंगे के शेहरी किसे कहते हैं शेहरी किसी मुल्क में रहने वाले फर्ट को कहते हैं जैसे हम पाकिस्तान के शेहरी हैं, हम पाकिस्तानी कहलाते हैं बच्चों आईए देखते हैं कि एक अच्छा शेरी कौन होता है यानि एक अच्छे शेरी के क्या फराइस होते हैं और उनमें क्या फुचुर्सियत होनी चाहिए एक अच्छे शेरी को लड़ाई जगडा नहीं करना चाहिए बलके प्यारों मुहबबत से रहना चाहिए जिसे के आप अपने क्लास में अपने साथियों के साथ प्यारों मुहबबत से रहें गड़ाई जगड़ा ना करें गंदगी ना प्हेलाएं हमें कूड नीचे नहीं फेकना चाहिए कूड़ा कूड़े दान में डालना चाहिए और अपने मुलक को साफ सुत्रा रखना चाहिए Аपने मुलक के गली महले की सपाई का ख्याल रखना चाहिए अपने महोल को साफ सुत्रा रखें ताके हम तंद्रूस को तवाना रहें और मुलिकी तरक्ती में बढ़ चड़कर हिस्सा लें दरख लगाएं, दरख और पौदे कौमी दौलत हैं, इनकी नसे फिफाज़त करें, बल्गे इन में इजाफा करते रहना भी हमारा फर्ज है पतार में खड़े हो, हस्पतार, डाखाना, बैंक और दूसरी जगाएं, जैसे अगर आप स्कूल में हो या स्कूल की वैन में चड़ते उतरते वक्त, अपनी बारी का इन्तिजार करें बूडे, बिमार और नाबीना अफराद का हाथ पकड़ कर इन्हें सड़क पार करवाएं चोरी न करें, बगहर इजादत किसी की चीज उठा लेना, इसे खराब करना या चुरा लेना गुना भी हैं और पानूनी जुर्म भी हैं इसके इलावा भी बहुत सारे ऐसे कामे बच्चों जिन्हें अधा करके हम अच्छे शहरी बन सकते हैं मसलन हमें किसी को दोका नहीं देना चाहिए, इंसाफ करना चाहिए, कानून की पाबंदी करते रहना चाहिए, सज बोलना चाहिए, रफाई कामों में हिस्सा लेना चाहिए हमें चाहिए कि अच्छे मुसल्मान शहरी की हैसियत से अपने फराईज अदा करते रहें बच्चों आईए हम एहद करते हैं कि हमें अच्छा पाकिस्तानी शहरी बनना है, अच्छा मुसल्मान बनना है और अच्छा इंसान बनना है